अभिब्यक्ति की सोतन्तरता का ख्या आर्थ है नागरिक अपनी अभिब्यक्ति और बहस करने के लिए सोतन्तर है नागरिक अपनी आम जनता अपनी अभिव्यक्ति और बहस करने के लिए सुतंत्र है कोई भी बात रखने के लिए उसको अधिकार मिले हैं किसी की कोई पाबंदी नहीं है वे अधिकारियों सरकार तथा समाजिक आयोजन कर सकते हैं नागरिक क्या कर सकते हैं? वे अधिकारियों सरकार तथा समाजिक आयोजन कर सकते हैं जन समस्याओं पर आंदोलन कर सकते हैं सरकार उनके इन कारियों पर परतिबंद नहीं लगा सकती इसी को अभिव्यक्ति की सोतंत्रता कहा जाता है और एक बार देखते हैं नागरिक अपनी अभिव्यक्ति और बहस करने के लिए सोतंत्र है, वे अधिकारियों, सरकार तथा समाजिकायों जन कर सकते हैं, जन समस्याओं पर आंदोलन कर सकते हैं, सरकार उनके इन कारियों पर कोई पर्तिबंद नहीं लगा सकती। इसी को अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता कहा जाता है, या अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता का अर्थ आपने अभी इस वेडियो के माध्यम से शमझा, जो आपको स्क्रीन पर दिखाए दे रहा है। अभिव्यक्ति